हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज के इस वीडियो में हम आपका क्लास 8 का ये जो evening shift का maths का क्वेश्चन पेपर है, जो कि आपका 2023-24 का फाइनल एग्जाम यानी कि एनुअल एग्जाम का क्वेश्चन पेपर है, तो इसका हम सॉल्यूशन करेंगे इस वीडियो में। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो हमारा खंड क है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये रहा खंड क, इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखो। फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट सबसे पहले हम करेंगे। तो इसमें हमसे बोला गया है निम्न समीकरणों में से कौन सा एक चर में रैखिक समीकरण है। तो इसमें हमें टोटल 4 पार्ट्स दिए गए हैं। ये रहा हमारा ए, बी, सी और डी। अब जो हमारा ए पार्ट है, इसमें ये जो समीकरण है इसको ध्यान से देखो, इसमें दो आपको चर दिखाई दे रहा है, एक तो ये x और दूसरा ये y। तो इसीलिए ये हमारा एक चर में रैखिक समीकरण नहीं है, बल्कि ये दो चरों में रैखिक समीकरण है। तो इसीलिए ए ऑप्शन हमारा गलत है। इसके बाद सी वाले ऑप्शन को देखो, यहाँ पर 3x square है, यानी कि x की पावर कितनी है, 2 है। तो इसीलिए ये हमारा एक रैखिक समीकरण तो है ही नहीं, ठीक है, इसीलिए सी ऑप्शन भी कट गया। और डी ऑप्शन में यहाँ पर ये जो x है ये बटे में है, ठीक है, 1/x है, तो इसीलिए ये भी हमारा एक समीकरण नहीं है। तो इसीलिए यहाँ पर ये जो बी ऑप्शन है यही हमारा बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि इसमें ये देखिए x, यहाँ पर भी x ही है, यानी कि ये सिर्फ एक चर में रैखिक समीकरण है। तो इसीलिए हमारा बी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट था फर्स्ट क्वेश्चन का, ठीक है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन में हमसे बोला गया है कि एक चतुर्भुज यानी कि एक चतुर्भुज उत्तल में विकर्णों की संख्या डैश है। तो जो हमारा एक उत्तल चतुर्भुज होता है, जैसे कि मैंने यहाँ पर ये एक चतुर्भुज बना दिया, तो इसमें कितने विकर्ण होंगे, इसमें एक ये हो जाएगा और एक ये हो जाएगा, यानी कि दो विकर्ण हो सकते हैं। तो इसीलिए इसका ये रहा बी ऑप्शन में दो, यही हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन में बोला है कि पाइथागोरस त्रिक ये हमें दिया गया है में x का मान क्या होगा। तो इसमें हमसे x का मान पूछा है। अब कैसे बताएंगे हम इसमें इस x की वैल्यू, तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पर हम ऑप्शन से खेलेंगे। इसमें A option है, ये B option में 10 है, C में 8 है और D में 19 है। तो आपने पाइथागोरस त्रिक के बारे में पढ़ा होगा, तो आपको इसका सॉल्यूशन करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको डायरेक्ट ही इसका आंसर पता चल गया होगा। कैसे, यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे जो हमारा ये 13 है, इस 13 को लेंगे, यानी कि 13 और इसका हम स्क्वायर करेंगे, ठीक है। इसके इक्वल में हम करेंगे इस 5 का स्क्वायर और प्लस में ये जो है दूसरा 12, यानी कि 12 का स्क्वायर। तो 13 का स्क्वायर करेंगे तो ये होता है 169 और इधर 5 का स्क्वायर 25 प्लस ये 12 का स्क्वायर होता है 144। तो ये हमारा 169 इक्वल में ये 25 और 144 को ऐड करेंगे तो ये भी 169 आएगा। तो यहाँ पर आपने क्या देखा कि जो हमारा ये 5 जो कि हमें क्वेश्चन में दिया गया था और 12 ये भी हमें दिया गया था, तो इन दोनों का स्क्वायर करने पर जो इसका योग है वो किसके बराबर आ रहा है, 13 के स्क्वायर के बराबर। तो इसीलिए जो हमारा x है, x की वैल्यू क्या होगा, 13 हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप पता लगा सकते हैं x का मान। तो I hope आपको समझ में आ गया। तो इसीलिए इसका A option जो है ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। और वैसे भी आपको पता होगा, अगर आपने पाइथागोरस त्रिक, पाइथागोरियन ट्रिपलेट के बारे में अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि जो हमारा 5, 12 और 13 होता है ये हमारा एक पाइथागोरस त्रिक होता है। ठीक है, 5, 12 और 13, तो इसीलिए x का मान 13 हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 4। इसमें बोला है कि 0.5 का घन, तो 0.5 का घन कितना होगा। घन का मतलब क्या होता है, जब भी घन पूछा जाता है तो जिस भी संख्या का घन पूछा जाता है उसका हम 3 बार मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो जैसे कि 0.5 इंटू 0.5 इंटू 0.5 कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा 5 पंजे 25, 25 पंजे 125, तो ये 125 हो गया। अब पॉइंट के बाद यहाँ पर एक अंक है, पॉइंट के बाद यहाँ पर भी एक अंक और पॉइंट के बाद यहाँ पर भी एक अंक, यानी कि पॉइंट के बाद टोटल 3 अंक है। तो इसीलिए हमें यहाँ पर यहाँ पॉइंट लगाना पड़ेगा, तभी पॉइंट के बाद 3 अंक आपको इस तरह से मिलेंगे। और यहाँ पर आ जाएगा 0, तो 0.125 ये रहा डी ऑप्शन में। तो इसीलिए हमारा फोर्थ का डी ऑप्शन करेक्ट था। इसके बाद है फिफ्थ क्वेश्चन। इसमें बोला गया था यदि गणित की परीक्षा में 50 में से 30 विद्यार्थी पास हुए हैं तो पास प्रतिशत हमसे पूछा गया था। अब ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था, पास प्रतिशत पूछा था, कितने स्टूडेंट्स पास हैं, 30। तो इसको हम सबसे पहले लिखेंगे ऊपर और अपॉन में टोटल लिखते हैं। टोटल हमारा है 50 स्टूडेंट्स और मल्टीप्लाई बाय हमेशा 100 से होता है। तो ये 10 से सबसे पहले ये 10 कैंसिल होगा, ये 5 एकम 5, ये 5 दूना 10, अब ये 30 और 2 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा 60, यानी कि ये हमारा 60% जो है बच्चे पास हैं। तो ये रहा सी ऑप्शन में। ठीक है, तो ये हो गया हमारा। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन पर। सिक्स्थ क्वेश्चन में बोला है कि 4:5 का समतुल्य प्रतिशत है। तो कैसे करते हैं इसको हम, देखिए 4:5 है, इसको हम 4/5 इस तरह से लिख लेंगे और गुणा कर देंगे हम 100 से। तो ये 5 के पहाड़े से एक बार में और ये 20 बार में कटेगा। अब 4 और 20 का गुणा करने पर क्या आएगा, 80 आएगा, यानी कि 80% ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये रहा बी ऑप्शन में।
ठीक है, तो इस तरह से हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन हो गया। इसके बाद यहाँ पर देखो सेक्शन ए इंग्लिश मीडियम में आ गया। तो जैसे मैंने आपको हिंदी मीडियम में समझाया वैसे इंग्लिश मीडियम में भी हमारा होगा। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसका, इसमें पूछा था which of these equations is a linear equation in one variable. तो ये जो है हमारा ये लीनियर इक्वेशन है वन वेरिएबल वाला। ठीक है, इसी तरह से सेकंड क्वेश्चन जो है, सेकंड क्वेश्चन का हमारा इसमें डायगोनल्स पूछा था, तो ये हमारा 2 हो जाएगा। और थर्ड क्वेश्चन जो है, थर्ड का ये आंसर था 13, पाइथागोरन ट्रिपलेट हमें बताना था, तो हमारा x की वैल्यू 13 हो जाएगा। और फोर्थ का 0.5 का क्यूब पूछा था, तो ये हो जाएगा 0.125। इसके बाद है फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्थ का हमारा आंसर था 60% और सिक्स्थ क्वेश्चन का 80%। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पर। तो क्वेश्चन नंबर 7 को देखो, इसमें हमसे बोला गया था एक आयत जिसकी लंबाई 2xy इकाई और चौड़ाई x plus y इकाई है का क्षेत्रफल हमसे पूछा गया था। तो आपको पता होगा कि जो आयत होता है रेक्टेंगल, उसका एरिया यानी कि क्षेत्रफल निकालने का क्या फॉर्मूला होता है, ये होता है हमारा लेंथ इनटू ब्रेथ, यानी कि लंबाई गुणा चौड़ाई। तो लंबाई हमें 2xy दिया हुआ है, तो लंबाई हम 2xy ले लेंगे और ये मल्टीप्लाई, और ब्रेथ यानी कि चौड़ाई ये है हमारा x plus y, तो ये ब्रैकेट में x plus y लिखेंगे। अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं हम आगे, तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा कि जो ये 2xy है इसका इस ब्रैकेट में सबसे पहले x से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि 2xy का x में गुणा होगा तो ये बन जाएगा 2x square y। फिर यहाँ प्लस है तो ये प्लस लगाएंगे और फिर 2xy का इस y में भी गुणा होगा तो ये बन जाएगा 2xy square. ठीक है, तो ये हमारा जो है यही फाइनल आंसर हो जाएगा। अब ये हमें कौन से ऑप्शन में दिया हुआ है, तो 2x square y plus 2xy square, यहाँ पर हमें ये रहा सी ऑप्शन में, तो इसका आंसर हो जाएगा सेवेंथ का सी ऑप्शन। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है एट्थ क्वेश्चन। इसमें बोला है कि एक वर्ग मीटर बराबर डैश, तो क्या होगा हमारा एक वर्ग मीटर के बराबर, तो देखो आपको पता होगा कि एक मीटर जो है इसमें हमारा 100 सेंटीमीटर होता है। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर। तो एक मीटर स्क्वायर में कितना होगा, तो इसके लिए क्या करेंगे 100 इंटू 100 कर देंगे। एक मीटर स्क्वायर का मतलब है एक वर्ग मीटर। ठीक है, इंग्लिश में हम इस तरह से मीटर स्क्वायर लिखते हैं और हिंदी में वर्ग मीटर लिखते हैं। ठीक है, तो ये 100 इंटू 100 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 10,000। तो इसीलिए एक वर्ग मीटर में कितना होगा हमारा 10,000, यानी कि 10,000 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये रहा हमारा डी ऑप्शन में 10,000 वर्ग सेंटीमीटर।
ठीक है, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 में बोला है यदि x और y सीधे अनुपात में हैं तो रिक्त स्थान भरिए। तो यहाँ पर देखिए ये हमें सारणी दिया हुआ है, अब इसमें ये भरना है हमें। हमें बोला है कि ये सीधे समानुपात में है, तो सीधे समानुपात में होता है तो इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले जो हमें दिया है 2/7 इसको लेंगे और इसके इक्वल में ये वाला लेंगे, यानी कि 7 दिया हुआ है और बटे में यहाँ पर हमें नहीं पता तो इसको हम x मान लेंगे। अब ये क्योंकि सीधे समानुपात में है, सीधे अनुपात में है, तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, इस x को इधर लेके जाएंगे, यानी कि क्रॉस मल्टीप्लाई भी आप कर सकते हैं, या फिर x को इधर लेके जाएंगे तो यहाँ x इस तरह से आ जाएगा और ये 7 एज it is, इस 7 को इधर लेके जाएंगे तो गुणा में हो जाएगा और ये 2 नीचे आ जाएगा इस तरह से। तो ये हो जाएगा हमारा x बराबर 7 और 7 का गुणा 49 बटे में 2 है। अब 2 से 49 को भाग करेंगे ना तो ये हो जाएगा हमारा 24.5, जो कि ये रहा ए ऑप्शन में। तो इसीलिए हमारा क्वेश्चन नंबर 9 का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 में देखिए क्या बोला है। इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है अभी तक तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, जिससे मुझे और आगे के वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलेगा। ठीक है, और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि अगली वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, सबसे पहले आप तक वीडियो पहुंच सके। ठीक है, और इस तरह से पूरा डिटेल में मैं आपको समझा रहा हूं, ऐसा कोई भी और वीडियो में आपको नहीं देखने को मिलेगा किसी अदर चैनल पर। तो इस तरह से पूरा डिटेल में समझाने के लिए एक लाइक जरूर कर देना। ठीक है, तो अब देखना क्वेश्चन नंबर 10 में बोला है कि 200 मिलीलीटर का 1 लीटर से अनुपात हमसे बोला गया है बताने के लिए। तो यहाँ पर 200 मिलीलीटर है और 1 लीटर है। यहाँ पर मिलीलीटर और ये लीटर दोनों का जो यूनिट है वो सेम नहीं है, तो सबसे पहले हमें यूनिट को सेम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर 200 है तो 200 को लेंगे सबसे पहले, और अनुपात, ये हमारा अनुपात का निशान हो गया। 1 लीटर से अनुपात पता लगाना है तो 1 लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं, 1000। तो इस तरह से हम 1000 कर देंगे। अब ये सबसे पहले 2 जीरो से ये 2 जीरो कटेगा, ये 2 एकम 2 और ये 2 पंजे 10 कटेगा, तो क्या आ गया 1:5, जो कि ये रहा डी ऑप्शन में। तो इसीलिए हमारा क्वेश्चन नंबर 10 का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 11 देखो, इसमें बोला है कि x² minus 4 का गुणनखंड है, तो हमें इसका गुणनखंड पता लगाना है। कैसे करेंगे देखना ध्यान से। यहाँ पर सबसे पहले x² है, तो x² को हम क्या कर सकते हैं, इसको हम x और ये x का स्क्वायर लिख सकते हैं, फिर माइनस है और फिर 4 है। 4 को हम क्या कर सकते हैं, 2 का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब ये आपको इसमें आइडेंटिटी नजर आ रहा होगा, ये हमारा जो है ये कुछ कुछ इस तरह से है, ए स्क्वायर माइनस, तो ये वाला फॉर्मूला आपको याद होगा क्या होता है, a square minus b square बराबर ये होता है हमारा a plus b into a minus b, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से लिख देंगे। सबसे पहले a plus B है, a का मान हमारा x है प्लस b का मान है 2, फिर a minus B, तो a हमारा x है माइनस b हमारा है 2, तो x plus 2 x minus 2 ये रहा हमारा b option में, तो इसीलिए 11th का b option correct हो जाएगा। और इसके बाद नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 में बोला है कि ग्राफ में क्षैतिज अक्ष दर्शाता है। तो जैसे हम ग्राफ इस तरह से खींचते हैं तो इसमें जो हमारा ये क्षैतिज अक्ष है ये क्या दर्शाता है, ये हमारा x अक्ष को दर्शाता है, तो इसीलिए ये हमारा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 12 का। इसके बाद यहाँ पर इंग्लिश मीडियम में आप देख लो क्वेश्चन नंबर 7 जो है, the area of a rectangle whose length is 2xy units and breadth is x plus y units is. तो ये हमें लेंथ और ये हमें ब्रेथ दिया है रेक्टेंगल का, तो इसका एरिया फाइंड करना था, तो दोनों का कुछ नहीं करना था, बस मल्टीप्लाई कर देना था, तो हमारा आंसर आ जाएगा। अभी मैंने आपको करके भी दिखाया था, तो इसमें ये हमारा आंसर था, यानी कि सी ऑप्शन। इसके बाद 1 मीटर स्क्वायर के इक्वल में क्या होगा, 10,000 सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि इसका डी ऑप्शन करेक्ट था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 जो है, क्वेश्चन नंबर 9 में यहाँ पर क्या आएगा ये हमें पता लगाना था, तो 24.5 आएगा, यानी कि ए ऑप्शन इसका करेक्ट था। और नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 में हमें 200 ml का 1 लीटर से रेशो पता लगाना था, तो ये आएगा हमारा 1:5। और क्वेश्चन नंबर 11 का ये बी ऑप्शन करेक्ट था। और क्वेश्चन नंबर 12 का हमारा डी ऑप्शन, यानी कि ये एक्स एक्सिस, ठीक है। तो इस तरह से जो हमारा क्वेश्चन नंबर 1 था, क्वेश्चन नंबर 1 में टोटल 12 पार्ट्स थे, सारे के आंसर मैंने आपको करा दिए हैं। इसके बाद यहां से हमारा क्वेश्चन नंबर 2 शुरू हो जाता है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर 2 में देखिए क्या बोला है। सबसे पहले इसको आप पढ़ो। प्रश्न 2 से 7 वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न है जिनमें प्रत्येक प्रश्न 2 अंक का है। तो अब जो आपके जितने भी क्वेश्चंस आएंगे सारे 2 मार्क्स वाले होंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 2 से मैं आपको अगली वीडियो में कराऊंगा। आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कर देना, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि जो क्वेश्चन नंबर 2 वाला यानी कि क्वेश्चन नंबर 2 से जो अगला वीडियो मैं बनाऊंगा सॉल्यूशन का, तो वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो।